आज हम सोशल इन्फ्लुएंस की बात करेंगे। देखिए, अपने एथिक्स के सेक्शन में अभी हम एटीट्यूड को डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ पे हम सोशल इन्फ्लुएंस पे चर्चा करने वाले हैं। इसके बाद हम परसुएशन देखेंगे और हमारा जो दूसरा टॉपिक है वो समाप्त हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर एक टॉपिक स्किप हो गया था, that was role of social media, negative role of social media and moral attitude. Positive role आप सभी लोग जानते हैं, हम निगेटिव रोल पे बात करते हैं। देखिए होता यह है कि आज सोशल नेटवर्किंग साइट्स बहुत ही ज्यादा फेमस हो चुकी हैं यंगस्टर्स के बीच में। इससे जो वल्गैरिटी है, एमएमएस है, या फिर और भी जो ऐसे डिजिटल ऑब्जेक्ट हैं जो कि सही नहीं है, मोरली सही नहीं है, वो काफी ज्यादा एक्सेसिबल हो गए हैं यंगस्टर्स के लिए। ये यंगस्टर्स में एक कॉग्निटिव डिसोनेंस क्रिएट कर देते हैं। ये कॉग्निटिव डिसोनेंस है क्या? देखिए मैंने आपको जब एटीट्यूड के बारे में बताया था तो मैंने थ्री आपको कंपोनेंट बताए थे, कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड बिहेवियर। आप लोग भूलते तो नहीं है ना? तो देखिए कॉग्निटिव का मतलब होता है कि आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है किसी के बारे में। अफेक्टिव का मतलब है कि आप उसके बारे में कैसा सोचते हैं, क्या ओपिनियन बनाते हैं और कैसे बिहेव करते हैं। ठीक है, तो कॉग्निटिव का मतलब है कि कैसी इंफॉर्मेशन है आपके बारे में। डिसोनेंस का मतलब होता है विरोधाभास, मतलब आपके ओपिनियन में, आपके थिंकिंग प्रोसेस में एक विरोधाभास आ जाता है जब आप बहुत ज्यादा एक्सपोज हो जाते हैं ऐसे अनएथिकल ऑब्जेक्ट की तरफ जिसकी तरफ आपका जो झुकाव है वो नहीं होना चाहिए। जैसे कि आप एडोलेसेंट को ले लीजिए, एडोलेसेंट के अंदर बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी होती है कि वो सेक्स के बारे में इंफॉर्मेशन गेन करें। दूसरी तरफ उनको कई सारे मोरल लेसन सिखाए जाते हैं कि उन्हें वुमेन को रेस्पेक्ट करना चाहिए। अब यहां पर एक डिसोनेंस क्रिएट होता है, एक विरोधाभास क्रिएट होता है। अगर वो बहुत ज्यादा एक्सपोज्ड हैं वल्गैरिटी की तरफ या फिर इनअप्रोप्रिएट डिजिटल ऑब्जेक्ट्स की तरफ, दूसरी तरफ जो उनके पास एक इंफॉर्मेशन है कि उन्हें वुमेन को रेस्पेक्ट करना चाहिए, वहां पर एक कॉग्निटिव डिसोनेंस क्रिएट हो जाता है। ऐसा कई सारी स्टडीज में पाया गया है कि ऐसे एडोलेसेंट लोग जो कि बहुत ज्यादा अनअप्रोप्रिएट ऑब्जेक्ट्स की तरफ झुकाव रखते हैं, उनके पास कम इंपैथी होती है रेप विक्टिम्स के लिए, और वो काफी एग्रेसिव बिहेवियर टेंडेंसीज भी अपने अंदर रखते हैं। ठीक है, तो ये जो सोशल मीडिया है इसने कहीं ना कहीं जो मोरल स्टैंडर्ड्स हैं उसमें गिरावट को दर्ज करवाया है। देखिए कई सारे और भी फैक्टर्स हैं जो सिचुएशन को और भी ज्यादा वर्सन कर देते हैं, खराब कर देते हैं। लाइक अगर बच्चे की पेरेंटिंग खराब है तो बच्चे को देखिए जो सेक्स एजुकेशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है इंडिया में, लेकिन यहां फोकस नहीं किया जाता, इस चीज को छुपाने का प्रयास किया जाता है, सही इंफॉर्मेशन बच्चे को नहीं दी जाती। अगर आप बच्चे को सही इंफॉर्मेशन नहीं देंगे तो वो गलत सोर्सेज से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का प्रयास करेगा। तो अगर पेरेंटिंग खराब है तो वो और ज्यादा एक्सेलरेट करती है प्रॉब्लम को। इसके अलावा अगर टीचर्स का जो बिहेवियर है वो वैसा नहीं है जैसा होना चाहिए, पीयर प्रेशर, आप किसी ऐसे फ्रेंड सर्किल में चले गए हैं जहां जो आपका फ्रेंड सर्किल है वो गलत डायरेक्शन में जा रहा है। इसके अलावा टीवी और इंटरनेट पे जो एक्सपोजर है उसके बारे में आप सभी लोग जानते हैं। तो ये जो सारे फैक्टर्स आपस में मिलते हैं तो ये जो टीनेजर्स हैं उनके मोरल कंपास को बहुत ज्यादा नैरो बना देते हैं। हम एडोलेसेंट या फिर टीनेजर्स की बात क्यों करते हैं? बिकॉज जो लोग टीनेज ग्रुप के ऊपर निकल जाते हैं उनकी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी डेवलप हो जाती है, वो सही गलत में फर्क करना सीख जाते हैं। लेकिन टीनेजर्स की जो एज होती है वो बहुत ज्यादा एनर्जी की एज होती है, वो एक ऐसी एज होती है जहां पर वो विरोध करते हैं ज्यादातर चीजों का, एग्रेसिव होते हैं। तो ऐसी एज में, ऐसी कंडीशन में जो मोरल एटीट्यूड है उसे बैलेंस करना उनके लिए काफी समस्या का विषय होता है, ठीक है। और ऐसे जो टीनेजर्स होते हैं वो कई बार गलत चीजों की तरफ अट्रैक्ट भी हो जाते हैं। तो मोरल एटीट्यूड में सोशल मीडिया इस तरीके से निगेटिव इंपैक्ट डालता है। अब देखिए, ऐसे जो टीनेजर्स होते हैं वो इंटरनेट का सहारा भी लेते हैं गलत चीजों को एक्ट करने के लिए, परफॉर्म करने के लिए। क्यों? क्योंकि इंटरनेट उनको कई तरीके के एडवांटेज देता है। कैसे एडवांटेज देता है? पहली बात तो एनोनिमिटी, वो कोई भी गलत काम करेंगे तो वो अनट्रैकेबल रहेंगे, कोई जान नहीं पाएगा कि ये काम किसने किया है और वो वैसा गलत काम कर सकते हैं। एक्शन एट डिस्टेंस, मतलब आप दूर से ही बैठ के कोई काम कर सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को हर्ट कर सकते हैं, कोई गलत मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है। ऑटोमेशन, ऑटोमेशन का मतलब क्या है कि आपने कंप्यूटर में एक चीज सर्कुलेट कर दी फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, उसके बाद वो अपने आप ही सर्कुलेट होना शुरू हो जाती है, फोटोज वगैरह या फिर वीडियोज वगैरह। तो ऑटोमेशन की वजह से काफी ज्यादा उनको इंसेंटिव मिल जाता है अपना काम करने में। दूसरी बात एक्सेसिबिलिटी। अब देखिए डेटा प्लान्स दिन ब दिन सस्ते होते जा रहे हैं, तो आज नेट को एक्सेस करना काफी आसान हो गया है, इस वजह से भी ये उनके लिए इंसेंटिव, उनको इंसेंटिवाइज करता है। परपेचुइटी, देखिए टेक्स्ट या इमेजेस हैं वो मल्टीप्लाई होती रहती हैं। अगर आपने कोई एक एमएमएस या फिर कोई भी एक गलत इमेज इंटरनेट पे देखी है, अगर गवर्नमेंट ने या कोर्ट ने ऑर्डर देके उस किसी एक सोर्स से उसको हटवा भी दिया तो वो लोगों के पास पहुंच चुकी है और वो सर्कुलेट होती लगी रहेगी, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे मैकेनिज्म है इंटरनेट पे जो कि मोरल वैल्यू को या फिर रॉन्ग बिहेवियर को इंसेंटिवाइज करते हैं और लोग ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं इस तरफ। देखिए छह तरीके के साइबर वायलेंस हैं जो वुमेन के प्रति किए जाते हैं इंटरनेट के जरिए। पहली बात तो हैकिंग, अनऑथोराइज तरीके से किसी भी वुमेन की इंफॉर्मेशन को एक्सेस किया जाता है उसके सिस्टम को हैक करके। दूसरा इम्पर्सोनेशन, कई बार किसी एक वुमेन के नाम पे, लेडी के नाम पे, गर्ल के नाम पे फेक आईडी बना ली जाती है फेसबुक पे या फिर अदर सोशल नेटवर्किंग साइट पे, और गलत तरीके से मैसेजेस वगैरह सेंड किए जाते हैं पब्लिक डोमेन में ताकि उसे एम्बरेस किया जा सके। और कई बार तो गलत प्रोफाइल्स बना के वुमेन को सेक्स ट्रेड के ट्रैप में भी लेने का प्रयास किया जाता है। तीसरी बात सर्विलांस, कई बार विक्टिम्स को ट्रैप किया जाता है जीपीएस मोबाइल के जरिए, ट्रैकिंग की स्ट्रोक्स के जरिए, कई बार स्पाई कैमरा वगैरह लगा दिया जाता है लेडीज वॉशरूम में, वॉशरूम्स वगैरह में, एमएमएस रिकॉर्ड किए जाते हैं होटल रूम्स में। इन बातों के लिए वुमेन को बहुत ज्यादा अवेयर होना चाहिए, लेडीज को अवेयर होना चाहिए, गर्ल्स को भी अवेयर होना चाहिए, क्योंकि जब वो, वैसे तो देखिए जो पब्लिक डोमेन होता है वो किसी के लिए भी रिस्की होता है जहां उन्हें अवेयर होने की आवश्यकता होती है, लेकिन वुमेन या फिर फीमेल बहुत ज्यादा वल्नरेबल होती हैं इस बात को लेकर, तो उन्हें अपने आप में अवेयर रहने की जरूरत होती है, ठीक है। हैरेसमेंट, कई बार परसिस्टेंट कॉल करके, मैसेजेस करके, ईमेल करके हैरेस किया जाता है वुमेन को। रिक्रूटमेंट, जो सेक्स ट्रैफिकर्स हैं वो व्हाट्सएप चैट रूम्स और कई सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके वुमेन को ल्योर करने का प्रयास करते हैं, उनको सेक्स ट्रैफिकिंग में इंडल्ज करवाने का प्रयास करते हैं। मैलिशियस डिस्ट्रीब्यूशन, अब आइए बात करते हैं हम सोशल इन्फ्लुएंस के बारे में। देखिए, सोशल इन्फ्लुएंस तब अकर होता है जब आप इमोशंस में आके अपने ओपिनियन या बिहेवियर को चेंज कर देते हैं किसी अन्य व्यक्ति के लिए। ठीक है, सोशल इन्फ्लुएंस का मतलब होता है कि आप कंफर्मिटी शो कर देते हैं, मतलब आप जिस बात से सहमत नहीं हैं उस बात पर भी अपनी सहमति जता देते हैं। सोशलाइजेशन का प्रोसेस आपको कंपेल करता है इस चीज के लिए। सोसाइटी में जो कुछ आपने सीखा है, पीयर प्रेशर, आपके आसपास जो लोग हैं वो भी आपको कंपेल करते हैं, आपके सोशल बिहेवियर में बदलाव लाने का प्रयास करते हैं। कई बार ओबीडियंस, आज्ञा पालन की वजह से आप विरोध नहीं करते हैं। लीडरशिप, परसुएशन, सेल्स और मार्केटिंग की वजह से कई सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिनसे इन्फ्लुएंस होके आप अपने बिहेवियर में बदलाव ला देते हैं। ठीक है, तीन ब्रॉड वैरायटीज हैं सोशल इन्फ्लुएंस की जहां पर सोसाइटी आपके बिहेवियर को, आपके एटीट्यूड को इन्फ्लुएंस करती है। पहला है कंप्लायंस। कंप्लायंस का मतलब होता है स्वीकृति। इसका मतलब क्या होता है, जब कोई भी एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के ओपिनियन से एक्सेप्ट कर लेता है, अपनी कंसेंट दे देता है और अपना जो प्राइवेट ओपिनियन है उसको छुपा लेता है, उसको शो नहीं करता। देखिए, कंप्लायंस एक ऐसा एक्ट है जहां पर आप किसी भी एक व्यक्ति, सामने वाले व्यक्ति ने एक आपसे रिक्वेस्ट की, वो एक्सप्लिसिट भी हो सकती है, इम्प्लिसिट भी हो सकती है। वो आपसे कह भी सकता है कि आप मेरी बात ऐसी मान लीजिए, या फिर हो सकता है कि आपको ऐसा लगा कि वो चाहता है कि आप उसकी बात मान लें, तो आप कंप्लाई कर लेते हैं। टेक्निकली कंप्लायंस का जो मतलब होता है वो बिहेवियर में चेंज होता है, ये एटीट्यूड में चेंज नहीं होता। कई बार आप एक ऐसा बिहेवियर शो करते हैं जो आपका रियल एटीट्यूड नहीं है, जस्ट बिकॉज आप किसी के साथ कंप्लाई करना चाहते हैं, किसी के बिहेवियर में अपनी स्वीकृति देना चाहते हैं। जैसे कि आपके बॉस ने कहा कि जो वुमेन है वो अच्छा परफॉर्म नहीं करती है ऑफिस वर्क में, ये आपकी व्यक्तिगत थिंकिंग नहीं है। आप मानते हैं कि वुमेन भी उतना ही अच्छा परफॉर्म करती हैं जितना कि मैन करता है, लेकिन आप अपने बॉस का विरोध नहीं करना चाहते, इसलिए आप कह देते हैं हाँ सर आप सही कह रहे हैं, आप उनकी बात से कंप्लाई कर गए। एक्चुअली में ये आपका बिहेवियरल चेंज था, ये आपके एटीट्यूड में चेंज नहीं था। आपका एटीट्यूड गलत नहीं है, एटीट्यूड आपका सही है। आप ये मानते हो कि वुमेन अच्छा परफॉर्म कर सकती हैं, लेकिन आपने अपने बॉस के साथ कंप्लाई कर दिया। ठीक है, अब देखिए कंप्लाई करने से कई बार आपको सेटिस्फैक्शन मिलता है, आपको लगता है, और कई बार आपको एक एक्सपेक्टेड रिवॉर्ड मिलता है। देखिए यहां पर गलत लिख गया है, एन एक्सपेक्टेड लिखना था, ये अनएक्सपेक्टेड लिख गया। आप लोग इसे सुधार लीजिएगा, आप इसे एन एक्सपेक्टेड कर लीजिए। ठीक है, कि आपको एक्सपेक्टेड रिवॉर्ड मिलता है, अब इससे आपका बॉस आपसे खुश हो जाता है, आपको प्रमोशन दे देता है, तो उस रिवॉर्ड की उम्मीद में आप कंप्लाई कर जाते हैं, अपना कंप्लायंस दे देते हैं। देखिए कंप्लायंस में और कंफर्मिटी में अंतर है। कंप्लायंस को आप कंफर्मिटी के साथ कंफ्यूज मत करिएगा। कंप्लायंस का मतलब यह होता है कि आप किसी व्यक्ति की रिक्वेस्ट के साथ सहमत हो जाते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। यह आपके बिहेवियर में चेंज को शो करता है, आपके एटीट्यूड में चेंज हो यह जरूरी नहीं है। जबकि कंफर्मिटी का मतलब यह होता है कि आप किसी सोशली एक्सेप्टेड या सर्टेन एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड पे काम करने का प्रयास करते हैं, जिसमें आप सोशल इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं। यहां पर मोस्ट प्रोबेबली आपके एटीट्यूड में चेंज आ जाता है, ठीक है। तो कंफर्मिटी और कंप्लायंस में अंतर है, आप इसे क्लियर रखिएगा। दूसरा फैक्टर है आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन का मतलब यह होता है कि देखिए, ऐसा कोई व्यक्ति जिसे आप बहुत पसंद करते हैं या जो बहुत रेस्पेक्टेड है, अगर उसने कोई बात कह दी है तो आप उसी बात से जल्दी कंप्लाई कर जाते हैं। इसे एग्जांपल ले लीजिए, कोई फेमस सेलिब्रिटी, अगर ऋतिक रोशन आपसे आके कहता है कि रफ एंड टफ स्किन के लिए आप फेयर एंड लवली का इस्तेमाल करिए, चूंकि आप वो एक फेमस सेलिब्रिटी हैं, आप उन्हें पसंद करते हैं, आप उनकी रेस्पेक्ट करते हैं, तो आप फेयर एंड लवली को खरीदना शुरू कर देंगे। तो इससे देखिए जो एडवर्टीजमेंट करते हैं वो लोग इस आइडेंटिफिकेशन वाले फैक्टर्स का बहुत अच्छा यूज। दूसरा फैक्टर है इंटरनलाइजेशन। इंटरनलाइजेशन का मतलब क्या होता है, जब आपने बिहेवियर को आप चेंज कर देते हैं पब्लिकली और प्राइवेटली दोनों बेसिस पे। कब? क्योंकि कोई ग्रुप ऑफ पीपल या कुछ इन्फ्लुएंशियल लोग उस बात को कंप्लाई करते हैं, वो चाहते हैं कि हर व्यक्ति उस बिहेवियर को मान ले। जैसे कि एक एग्जांपल देता हूं, खाप पंचायत ने यह आदेश दे दिया कि जो गांव में लड़कियां हैं वो जीन्स का पैंट नहीं पहनेंगी, ठीक है। अब यहां पर हो सकता है कि आप इंटरनलाइजेशन के जरिए अपना सोशल बिहेवियर चेंज कर दें। जनरली व्यक्ति ऐसा तब करता है जब उसका खुद का वैल्यू सिस्टम भी उसी के अनुकूल होता है। जैसे आप खुद भी ऐसा मानते हैं कि जो लड़कियां हैं उन्हें जीन्स का पैंट नहीं पहनना चाहिए और खाप पंचायत ने भी यही आदेश दे दिया है, तो आप उस चीज से कंप्लाई कर जाएंगे, आप अपनी कंप्लायंस दे देंगे। इसके अलावा ये कई बार आपका जो इंटरनलाइजेशन है ये आपको रिवॉर्ड करता है आपके नए बिहेवियर के लिए। चूंकि आप खाप पंचायत की बातों को मान रहे हैं तो सोसाइटी में जो आपकी वैल्यू है वो बनी रहेगी, आपका कोई विरोध नहीं करेगा। तो ये प्रोसीजर है इंटरनलाइजेशन का जो आपके सोशल बिहेवियर में बदलाव ला देता है। यूं तो देखिए कई सारे फैक्टर्स हैं जो हमारे सोशल बिहेवियर को बदलाव में उसमें चेंज करते हैं, लेकिन रॉबर्ट कियाल्डिनी सियाल्डिनी जो कि एक साइकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने बताया कि बेसिकली छह ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जो हमारे बिहेवियर में चेंज लाने का प्रयास करते हैं। पहला है फ्रेंडशिप और लाइकिंग। अगर कोई भी व्यक्ति आपका दोस्त है जिसे आप पसंद करते हैं या उसे आप पसंद करते हैं तो पूरी संभावना है अगर वो आपसे कोई बात कहेगा तो आप उसकी बात से आसानी से कंप्लाई हो जाएंगे, कंपैरिजन टू दैट पर्सन जिसे आप पसंद नहीं करते या जो आपका दोस्त नहीं है। पॉइंट नंबर टू, कमिटमेंट और कंसिस्टेंसी। आप एक काम करते हैं, अगर कोई व्यक्ति आपसे कोई ऐसी रिक्वेस्ट करता है जो आपके काम में कंसिस्टेंसी बनाए रखेगा या आपके कमिटमेंट के अकॉर्डिंग रहेगा तो पूरी संभावना है कि आप उसे मान लेंगे। तीसरा है स्कैर्सिटी। अगर कोई व्यक्ति आपसे कोई ऐसी बात मानने को कहे जिसमें आपको कोई एक स्कैर्स रिजल्ट मिले, कोई एक ऐसा रिजल्ट मिले जो कि रेयर है, जो कि आपके लिए अच्छा है, तो पूरी संभावना है कि आप उसकी बात से कंप्लायंस कर लेंगे, आप उसकी बात को मान लेंगे। चौथी बात है रेसिप्रोसिटी। इसका मतलब यह है कि जनरली आप उस व्यक्ति की बात को आसानी से मान लेते हैं जिसने पास्ट में आपको कोई फेवर किया हो। मतलब उस व्यक्ति ने पास्ट में आपकी कोई हेल्प करी थी, आज वो आपसे कोई बात मानने को कहता है तो आप मान लोगे। तो सोशल वेलफेयर में, सोशल इन्फ्लुएंस में रेसिप्रोसिटी का भी बहुत महत्व होता है। पांचवी बात है सोशल वैलिडेशन। आप जनरली उस बात से बहुत आसानी से कंप्लाई हो जाते हैं जो सोशली वैलिड होती है। आप उस बात से जनरली कंप्लाई नहीं होते जो जो सोशली वैलिड नहीं होती। जैसे कि आपका एक दोस्त है, वो दो शादी करना चाहता है, एक बीवी उसके पास है, वो दूसरी शादी करना चाहता है, तो हो सकता है कि आपका वो दोस्त है, आप उसे पसंद भी करते हैं, लेकिन आप उससे कंप्लाई नहीं करेंगे, आप उसका विरोध कर देंगे। क्यों? क्योंकि ये सोशली वैलिड नहीं है, ठीक है। वहीं वो कहता है कि वो किसी अन्य कास्ट में शादी नहीं करेगा, बल्कि वो अपनी ही कास्ट में शादी करेगा, तो आप उसके इस बात से बहुत आसानी से कंप्लाई कर जाएंगे, आप उसका विरोध नहीं करेंगे, क्योंकि ये सोशली एक्सेप्टेड है कि हर व्यक्ति को अपनी कास्ट में शादी करनी चाहिए, बल्कि ऐसा कोई लॉ नहीं है, स्टिल आप उससे कंप्लाई कर जाएंगे because that is socially accepted. छठी बात, अथॉरिटी। अगर कोई एक ऐसा व्यक्ति आपसे कोई बात मानने को कहता है जो किसके पास एक वैलिड अथॉरिटी है, तो पूरी संभावना है कि आप उसकी बात से कंप्लाई कर जाएंगे। जैसे कि वैसे आपके पड़ोसी गुप्ता अंकल भले ही आपसे कहते रहें कि बेटा घर के सामने कचरा ना फेंका करो, आप नहीं मानोगे, लेकिन नरेंद्र मोदी आके मन की बात में कहते हैं कि हर व्यक्ति की यह जिम्मेदारी है कि वो अपने घर के सामने कचरा ना फेंके, तो आप मान लोगे, क्योंकि Narendra Modi is prime minister of India, उनके पास एक प्रॉपर अथॉरिटी। जनरली हम उस व्यक्ति से आसानी से कंप्लाई कर जाते हैं जिसके पास एक लेजिटिमेट अथॉरिटी होती है। परसुएशन का मतलब क्या होता है? परसुएशन का मतलब होता है कि आप किसी भी व्यक्ति को इन्फ्लुएंस करते हैं कि वो आपकी बात मान ले, या आप प्रयास ऐसा करते हैं कि आप उसके एटीट्यूड में बदलाव ला दें, जिसके लिए आप कई बार मैसेजेस का इस्तेमाल करते हैं, कई सारे हथकंडे अपनाए जाते हैं किसी भी सामने वाले व्यक्ति को परसुएट करने के लिए। इसके लास्ट लेक्चर में हमने बात करी थी सोशल इन्फ्लुएंस की। Social influence was the mechanism जिससे आपके एटीट्यूड में बदलाव आता था, and persuasion is the mechanism जिससे आप किसी अन्य व्यक्ति के एटीट्यूड में बदलाव लाने का प्रयास करते हैं। देखिए, इसमें जो कम्युनिकेशन किया जाता है उसका इंटेंशन ये होता है कि आप सामने वाले व्यक्ति को किसी चीज के लिए भरोसा दिलवा दें, ठीक है। आप उसको परसुएट करते हैं ताकि आप किसी पार्टिकुलर बिहेवियर के बारे में या किसी भी इंटेंशन के बारे में उसके अंदर एक बिलीफ सिस्टम क्रिएट कर सकें, ठीक है। अगर कोई भी एक व्यक्ति किसी अन्य सामने वाले व्यक्ति के एटीट्यूड में बदलाव लाने का प्रयास करता है तो वो कई सारे ऑब्जेक्टिव्स उसके होते हैं, कई सारा इंटेंशन होता है, जैसे कोई पार्टिकुलर आइडिया हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया या कोई पर्सन हो गया, उसके रेफरेंस में आप किसी सामने वाले व्यक्ति के अंदर बदलाव लाने का प्रयास करते हैं। एक एग्जाम्पल आपको दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं अपने Indian prime minister Narendra Modi का। नरेंद्र मोदी आपको परसुएट करते हैं थ्रू अ पब्लिक स्पीच। वो आपको बताते हैं कि वो किस तरीके से इवॉल्व हुए और आपको उन्हें क्यों वोट देकर प्राइम मिनिस्टर बना देना चाहिए। तो वो आपको परसुएट करते हैं ताकि आपके पॉलिटिकल एटीट्यूड में बदलाव आ जाए और आप उन्हें वोट करके उन्हें जिता दें। अब देखिए, परसुएशन दो तरीके का होता है। एक होता है अपील टू रीजन, जिसमें जो व्यक्ति आपको परसुएट करता है वो आपको लॉजिक और रीजनिंग देके परसुएट करने का प्रयास करता है। अब नरेंद्र मोदी का एग्जाम्पल लिया है तो उसी को कंटिन्यू करते हैं ताकि आपको समझ में आए। नरेंद्र मोदी जब आपको परसुएट करने का प्रयास करेंगे तो आपको कुछ लॉजिक या रीजनिंग देंगे, जैसे कि वो ऐसे लॉजिक या रीजनिंग देंगे जिससे आप परसुएट हो जाएं कि लास्ट गवर्नमेंट में इकोनॉमिक ग्रोथ कम रही या फिर वहां बहुत ज्यादा करप्शन रहा जिससे हमारी इकोनॉमी को नुकसान हुआ। वो ऐसे लॉजिक या रीजन देके आपको परसुएट करेंगे, आपको कन्विंस करेंगे कि आप अपने पॉलिटिकल एटीट्यूड में बदलाव लाएं जो कि नरेंद्र मोदी के फेवर में हो, ठीक है। दूसरा एक तरीका होता है परसुएट करने का जिसे हम कहते हैं अपील ऑफ इमोशन, मतलब जो व्यक्ति आपको परसुएड करने का प्रयास करता है वो इमोशंस का इस्तेमाल करता है, आपकी हैबिट को बदलने का प्रयास करता है। जब नरेंद्र मोदी ये कहते हैं कि वो एक चाय वाले हैं, वो बहुत ही ग्राउंड लेवल से आए हैं, उन्होंने पत्रकारों के लिए कुर्सियां उठाई हैं, तो यहां पर वो आपके इमोशंस को जगाने की जगाने का प्रयास कर रहे हैं ताकि आप उनसे परसुएड हो जाएं और आप उनको वोट कर दें। तो ये मतलब होता है परसुएशन का। दो तरीके होते हैं, याद रखिएगा, appeal to reason and appeal to emotion. कई सारे कंपोनेंट होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं जब भी कोई व्यक्ति परसुएड करता है। पहला होता है सोर्स, दूसरा मैसेज, तीसरा चैनल, चौथा रिसीवर और पांचवा डेस्टिनेशन। इसमें से तीन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, source, message and target. Target को ही आप रिसीवर भी कह सकते हैं। मतलब तीन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सोर्स, मैसेज और रिसीवर। सोर्स का मतलब क्या होता है? सोर्स का मतलब यह होता है कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो आपको परसुएड कर रहा है, ठीक है। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपको परसुएड करने का प्रयास कर रहा है जिसे आप पसंद नहीं करते, तो आप उससे परसुएड नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन अगर कोई एक ऐसा व्यक्ति है जिसकी पर्सनैलिटी आपको अच्छी लगती है तो आप उससे आसानी से परसुएड हो जाएंगे। कुछ लोगों की पर्सनैलिटी बहुत ही मैजिकल होती है, या आप उसे कह सकते हैं कि उनकी शब्दों में इतना दम होता है कि वो आपको आसानी से कन्विंस कर सकते हैं। इमेजिनरी पर्सन, मैजिकल पर्सनैलिटी उन्हें आप कह सकते हैं, लाइक विवेकानंद। विवेकानंद जी की जो पर्सनैलिटी थी बहुत ही मैजिकल थी, वो अपने शब्दों से बहुत आसानी से लोगों को परसुएड कर सकते हैं। लाइक जब शिकागो स्पीच में वो कहते हैं brothers and sisters of America, सभी लोग जो वापस जा रहे थे वो अचानक से टर्न कर जाते हैं उनकी तरफ, उनकी आवाज को सुनने के लिए। तो उनकी जो परसुएशन की कैपेबिलिटी थी वो बहुत ही हाई एक्सटेंट पे थी। लाइक महात्मा गांधी, उनकी भी परसुएशन की जो कैपेबिलिटी थी वो बहुत ही बेहतरीन थी। वो जो बात कह देते थे लोग उसे मानते थे। बहुत ही स्ट्रेटेजिकली इस बात का इस्तेमाल भी किया जाता है। जैसे कि अगर किसी भी व्यक्ति को परसुएड करना है तो उसके लिए प्रॉपर एक सोर्स का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि अगर कोई ऐसी कम्युनिटी है जो कि रिलीजन में ज्यादा बिलीव करती है, तो अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को उसके पॉलिटिकल एटीट्यूड में चेंज लाना है तो वो किसी रिलीजियस मॉन्क का इस्तेमाल करते हैं। वो उनसे कहते हैं कि आप इनसे कहिए कि ये हमारी पार्टी को वोट कर दें। तो उन्हें पता है क्योंकि ये जो पर्सनैलिटी है लोग इसे पसंद करते हैं, तो लोग इनकी बात मान लेंगे, ठीक है। अभी आप कहिए कि आपको गंदगी नहीं फैलानी चाहिए, ठीक है, तो कोई आपकी बात नहीं मानेगा। लेकिन यही बात जब अक्षय कुमार कहते हैं कि आपको गंदगी नहीं फैलानी चाहिए, स्वच्छता आप सभी लोगों को रखनी चाहिए, तो Akshay Kumar is the personality जिन्हें आप पसंद करते हैं। तो अगर उस सोर्स से कोई परसुएशन का मैसेज आएगा तो आप उसे आसानी से मान लेंगे। दैट्स वाई अक्षय कुमार को स्वच्छ भारत मिशन का एम्बेसडर बना दिया गया, क्योंकि हमें पता है कि उनकी बात ज्यादा मान ली जाएगी। अब कोई एक स्पोर्ट्स पर्सन है जो कि किसी स्पोर्ट्स शूज का एडवर्टीजमेंट करेगा तो लोग बहुत आसानी से परसुएड हो जाएंगे और वो उस स्पोर्ट्स शूज को खरीदना शुरू कर देंगे। तो ये तो इंपॉर्टेंस होती है सोर्स की। दूसरी इंपॉर्टेंस है, देखिए एग्जाम्पल्स का बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस होता है केस स्टडी में, या फिर इसमें बात कर लेते हैं इथिक्स के पेपर में। बहुत जनरल से कॉन्सेप्ट होते हैं, आप उसे समझा भी सकते हैं, लेकिन जब तक आप एक सिग्निफिकेंट, एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल नहीं देंगे तब तक आपके आर्ग्यूमेंट में दम नहीं आता। तो आपको एग्जाम्पल्स देने पड़ते हैं, ठीक है।
मैसेज की बात करते हैं, जो आप मैसेज देते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप मैसेज किस तरीके से दे रहे हैं, मैसेज का आपका देने का मीडियम क्या है, ठीक है। मैसेज कैसा हो, जैसे अगर कोई भी व्यक्ति लिटरेट है, पढ़ा लिखा है, तो वो लॉजिकल आर्गुमेंट अगर आप देंगे, लॉजिकल मैसेज देंगे तो वो उसे मान लेगा। लेकिन जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं जिसकी उम्र ज्यादा हो गई है, वो लॉजिकल बातों को जल्दी नहीं मानते, ठीक है। अगर आप कोई इमोशनल अपील करेंगे तो वो आसानी से मान जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर आप उन्हें स्टेबिलिटी की बात करेंगे, हेल्थ के बारे में कोई बात करेंगे, सिक्योरिटी की बात करेंगे, तो वो जल्दी से आपसे परसुएड हो जाएंगे। तो मैसेज की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है। जैसे कि अगर आप कोई कैची फ्रेज का इस्तेमाल करते हैं तो भी लोग आपके मैसेज से ज्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं। जैसे कि कच्छ नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा। देखिए कितना कैची फ्रेज है कि अब अगर गुजरात टूरिज्म को प्रमोट करना है तो ऐसे कैची फ्रेजेस का इस्तेमाल किया जाएगा। कच्छ नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा, ये आपको अच्छा लग रहा है, आपको आसानी से याद हो जाएगा, आप अट्रैक्ट होंगे कि अरे कच्छ देखना चाहिए, क्योंकि कच्छ नहीं देखा तब तो कुछ देखा ही नहीं मैंने, तो कच्छ देखने तो जाना चाहिए, ठीक है। तो आप परसुएड हो जाएंगे। दूसरी बात कि आप जो मैसेज देते हो, बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स मैसेज कई बार काम नहीं करते, और अगर आपको अपने मैसेज का इंपैक्ट शॉर्ट टर्म में देखना है तो वो मैसेज इमोशनल होना चाहिए comparison to logical. Logical message का जो इंपैक्ट होता है वो लॉन्ग टर्म में होता है, वो शॉर्ट टर्म में आपको नहीं मिलेगा। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति स्मोक करता है, आप कहना चाहते हो कि स्मोकिंग करना बुरी बात होती है और आप शॉर्ट टर्म में इसका रिजल्ट चाहते हो, तो आप ये लॉजिक उसको मत समझाइए कि स्मोकिंग करने से हेल्थ डिसीज होती है, ये होता है, वो होता है, उसे नहीं समझ में आएगा। आप ये कहिए कि जो लोग स्मोक करते हैं वो बदबू करते हैं, उनके शरीर से गंदी महक आती है। अब देखिए, दुनिया का सबसे बदबूदार इंसान भी ये कहलवाना पसंद नहीं करेगा कि उसके शरीर से बदबू आती है। अगर आप ये बात कहेंगे तो वो आसानी से परसुएड हो जाएगा, उसे लगेगा कि अगर मैं सिगरेट पीऊंगा तो मेरे शरीर से बदबू आएगी, मतलब वो सिगरेट पीना छोड़ सकता है। तो आप ऐसे मैसेजेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट रिसीवर, जो मैंने आपको बता दी दिया कि आपको ये ध्यान रखना होता है कि जो आपकी बातों को रिसीव कर रहा है वो बंदा है कौन। अगर आप उसे अच्छे से टारगेट नहीं कर पाएंगे तो आप आसानी से परसुएड उसे नहीं कर पाएंगे। तो ये पूरा मैकेनिज्म है परसुएशन का जो हमने समझा।